Babysee Duniya में आज देखिए, अमेरिका में गर्भपात कानून पर क्यों मचा है हंगामा। अमेरिका के टेक्सास में गर्भपात के कड़े कानून पर देश में हंगामा और दुनिया भर की निगाहें। गर्भपात पर पाबंदी लगाने वाले नए कानून पर अदालती जंग की तैयारी। स्वागत है आपका BBC Duniya में, मैं हूं Sarika सिंह। टेक्सास के Abortion Law पर विस्तार से जानकारी कवर स्टोरी में, लेकिन पहले हेडलाइंस। यूरोपीय संघ अफगानिस्तान को एक बिलियन यूरो से ज्यादा की देगा मदद। तालिबान की अंतरिम सरकार के बजाय वहां काम कर रही अंतर्राष्ट्रीय सहायता एजेंसियों के जरिए अफगान लोगों को दी जाएगी मदद। जी ट्वेंटी के कई देशों ने भी कहा करेंगे अफगानिस्तान की मदद, पर तालिबान को मान्यता नहीं। थाईलैंड में कम हुई कोरोना की पाबंदियां। नवंबर से दस देशों से आने वाले उन लोगों को मिलेगी क्वारंटीन से छूट जिन्हें लगे हैं दोनों टीके। ब्रिटेन में एक संसदीय रिपोर्ट में की गई कोरोना से निपटने के सरकारी कोशिशों की निंदा। ब्रिटिश सरकार ने कहा महामारी से सीखेंगे सबक। उत्तर कोरिया के सर्वोच्च नेता किम जोंग उन ने कहा देश में बनाएंगे ऐसी सेना जिसे कोई हरा न सके। अमेरिका की उत्तर कोरिया विरोधी नीतियों का होगा जवाब। साथ ही ये भी कहा कि हथियार अपनी सुरक्षा के लिए है, ना कि युद्ध के लिए। इनमें से कुछ अहम खबरों की चर्चा आज BBC Duniya में। अबॉर्शन यानी गर्भपात के मुद्दे पर दुनिया भर में बहस होती रही है। इन दिनों अमेरिका इस मामले में सुर्खियां बटोर रहा है, जहां टेक्सास में गर्भपात के कठोर कानून के विरोध और समर्थन में दोनों तरह की आवाजें उठ रही हैं। दोनों पक्षों के अपने अपने तर्क हैं और इन तर्कों के बीच हैं वो तमाम महिलाएं जो अपने लिए आगे की राह तलाश रही हैं। कवर स्टोरी में आज इसी की चर्चा। अमेरिका के टेक्सास में गर्भपात पर पाबंदी लगाने वाले नए कानून पर अदालती जंग शुरू हो चुकी है। इस कानून के मुताबिक महिलाएं छह हफ्ते की प्रेगनेंसी के बाद गर्भपात नहीं करा सकती, जबकि बहुत सारी महिलाओं को अपनी प्रेगनेंसी का पता ही करीब छह हफ्तों के बाद चलता है। पिछले हफ्ते इस कानून पर अस्थायी रूप से रोक लगाई गई थी, लेकिन फिलहाल इसे दोबारा बहाल कर दिया गया है। अमेरिका ने इस मुद्दे पर लंबे वक्त से कैंपेन और विरोध प्रदर्शन होते रहे हैं। इस कानून का बिल रिपब्लिक नेताओं ने बनाया और उन्होंने ही इसे मंजूरी दी थी, लेकिन बाइडन प्रशासन ने इसे चुनौती दी है। इस कानून पर जारी रस्साकशी अमेरिकी सुप्रीम कोर्ट तक पहुंच सकती है। और अमेरिका में पिछले सप्ताह कुछ अबॉर्शन क्लिनिक खुले थे, लेकिन ज्यादातर इस डर से बंद रहे कि नया कानून दोबारा लागू होने की वजह से कहीं उन पर मुकदमा ना हो जाए। इस बारे में हमने टेक्सास के सैन एंटोनियो में मिशेल से बात की, जो गर्भपात कराना चाहती हैं और अन्य महिलाओं के लिए एक रास्ता बनाना चाहती हैं। हमने एक और महिला मकायला से भी बात की, जो बताती हैं कि टेक्सास में नया कानून लागू होने के बाद तमाम महिलाएं उनके पास मदद मांगने आई।
अभी एक महिला मुझसे मिलने आ रही है जो गर्भपात के बाद अपनी देखभाल को लेकर डरी हुई है। उन्होंने पहले कभी अबॉर्शन नहीं कराया है।
मकायला टेक्सास में गर्भपात कराने वाले लोगों की मदद करती हैं।
आपका क्या हालचाल है? गर्भपात कराने में अब तक की प्रक्रिया से आपको कैसा महसूस हो रहा है?
मैं थोड़ा तनाव में हूँ, लेकिन काफ़ी राहत महसूस कर रही हूँ। मैं यहाँ अपना केयर पैकेज लेने आई हूँ। मैं यहाँ इसलिए भी थोड़ा ज़्यादा सुरक्षित महसूस कर रही हूँ क्योंकि सेक्सुअल हेल्थ के बारे में आप कहीं ज़्यादा जानती है।
टेक्सास में लागू किया गया ये नया विवादित कानून पूरे अमेरिका में सबसे कड़ा कानून है।
ये सोचना ही बहुत मुश्किल है कि सुरक्षित गर्भपात का जो हक हमें मिला था उसे अब हमसे छीन लिया गया है।
It is nearly impossible to get an abortion in Texas.
The Texas law bans abortion after about six weeks of pregnancy.
People are panicking.
लोगों में प्रेगनेंसी को लेकर अभी बहुत ज्यादा घबराहट है। महिलाओं को नहीं पता कि वो अगर प्रेग्नेंट हो गई तो उसके बाद उन्हें किस तरह की मदद मिलेगी।
मैं और मेरे साथी काफ़ी सोच विचार के बाद इस नतीजे पर पहुंचे हैं कि हमें गर्भपात करा लेना चाहिए।
वर्ष 1973 में रो वर्सेस वेड मामले के बाद साल 2021 पहला साल है जब गर्भपात को लेकर देश में इतनी सारी पाबंदियां लगाई गई हैं। टेक्सास में लागू किया गया एस बी एट कानून अभी इनमें सबसे कठोर कानून है।
ये एक विवादास्पद मुद्दा है। इस मुद्दे पर लोग जोरदार तरीके से असहमत हैं, लेकिन आखिरकार हमारे सामने सवाल उठता है कि उस अजन्मे बच्चे का क्या होगा? क्या ये कानूनी संरक्षण मानवीय भी है या नहीं, जिसमें नैतिकता और गरिमा भी निहित है? अगर ऐसा है तो हम उसी के लिए संघर्ष कर रहे हैं।
नया कानून लागू होने के बाद से लोगों को मकायला की मदद की जरूरत पड़ गई है।
एक और महिला छह हफ्ते एक दिन की गर्भवती थी और उन्होंने बताया कि उन्हें यात्रा के खर्चों की और जानकारी चाहिए क्योंकि उन्हें राज्य से बाहर जाना होगा।
हालांकि उनकी सबसे बड़ी चुनौती टेक्सास में गर्भपात कराने वाले लोगों की मदद करना है, इससे पहले कि देर हो जाए।
मैं 18 साल की उम्र में प्रेग्नेंट हो गई थी और फिर गर्भपात कराने में मुझे बहुत मुश्किलों का सामना करना पड़ा। कुछ लोगों ने गर्भपात कराने में मेरी मदद की थी और मेरी बाकी ज़िंदगी उन्हीं के लिए है। मुझे पता है कि गर्भपात कराने से लोगों के लिए कितने रास्ते खुलते हैं, तो क्यों ना मैं अपनी सारी ज़िंदगी इसी के लिए समर्पित कर दूं।
बीते तीन दशकों में कई देशों ने गर्भपात को मान्यता दी है, पर कुछ देशों में अब भी काफी सख्त नीतियां हैं इसे लेकर। इंग्लैंड में 24 हफ्तों तक गर्भपात कराया जा सकता है। कुछ खास मामलों में जब शारीरिक या मानसिक खामियों का खतरा हो तो बच्चे के जन्म से पहले तक गर्भपात की इजाजत है।
पिछले साल दिसंबर में अर्जेंटीना की संसद में चौदहवें हफ़्ते तक गर्भपात को वैध बनाने के मुद्दे पर वोटिंग हुई। इस फैसले को एक बड़े कदम के रूप में देखा गया। वहीं पोलैंड में सिर्फ़ बलात्कार या फिर सगे संबंधियों के साथ यौन संबंधों के मामलों में या ऐसे मामलों में जिसमें बच्चे के जन्म से मां की ज़िंदगी को खतरा हो, तब गर्भपात कराया जा सकता है। आयरिश सरकार ने एक नया कानून बनाने के लिए बिल पेश किया है, जिसमें प्रेगनेंसी के पहले 12 हफ्तों और कुछ खास मामलों में 12 से 24वें हफ़्ते तक गर्भपात कराने की इजाज़त होगी। साल 2018 में इस पर जनमत संग्रह भी हुआ था। वहीं सबिता हलप्पनवार की मौत के बाद गर्भपात के मसले की गूंज भारत में भी खूब सुनाई दी थी। अक्टूबर 2012 में 31 साल की सविता का आयरलैंड के एक अस्पताल में मिसकैरेज हुआ, जिसके बाद इन्फेक्शन से उनकी मौत हो गई थी। लेकिन भारत में सामान्य मामलों में अबॉर्शन को लेकर क्या कानून है और यौन हिंसा या बलात्कार की वजह से होने वाले अबॉर्शन के कानून सामान्य अबॉर्शन कानून से कितने अलग हैं, ये जानने के लिए बीबीसी संवाददाता प्रज्ञा ने बात की सुप्रीम कोर्ट के एडवोकेट अवनी बंसल से।
मार्च में मेडिकल टर्मिनेशन अमेंडमेंट एक्ट आया है, तो पहले कानून और था, लेकिन मार्च 2021 से कानून बदल गया है। पहले कानून ये था कि आप यदि गर्भपात कराती हैं तो आपको 12 हफ्ते तक जो है वो केवल एक डॉक्टर की सलाह की ज़रूरत थी। एक डॉक्टर यदि कह देता है कि ठीक है आप गर्भपात करा सकती हैं तो उसके बेसिस पे आपका अबॉर्शन हो जाता था। लेकिन 12 से 20 हफ्ते के बीच में आपको दो डॉक्टर्स की ज़रूरत पड़ती थी। लेकिन जो मेडिकल टर्मिनेशन अमेंडमेंट एक्ट आया है उसमें कुछ अच्छाइयाँ हैं, कुछ बुराइयाँ हैं। जो अच्छाई है वो ये है कि अब हमें 20 हफ्ते तक यदि किसी भी महिला को इंडिया में गर्भपात कराना है तो वो केवल एक ही डॉक्टर के सर्टिफिकेशन के बेसिस पे हो सकता है।
जी।
मानिएगा कि कोई महिला जो है वो रेप के कारण वो उसको प्रेग्नेंट हो जाती है और उसे अबॉर्शन कराना है, तो ट्वेंटी से ट्वेंटी फोर तक का जो है वो स्पेशल परमिशन के बाद ही आप जो है वो अबॉर्शन करा सकते हैं। यदि आपको 24 वीक्स के बाद अबॉर्शन कराना है तो एक मेडिकल एडवाइजर बोर्ड बैठेगा। इसमें गायनेकोलॉजिस्ट भी होना चाहिए, इसमें एक सर्जन भी होना चाहिए, एक फिजिशियन भी होना चाहिए, एक पीडियाट्रिशियन भी होना चाहिए।
जब बात यौन हिंसा और बलात्कार की होती है तो ये सामान्य कानून से कितना अलग है?
20 से 24 वीक्स का जो टाइमलाइन है ये उन कैटेगरीज के लिए रिजर्व्ड है जहाँ पे रेप या इंसेस्ट सर्वाइवर्स हैं। तो फॉर एग्जांपल 20 हफ्ते से यदि नीचे है तो कोई महिला यदि रेप है या नहीं है, 20 हफ्ते तक सारी महिलाएं अब इस अमेंडमेंट के बाद भारत में गर्भपात करा सकती हैं।
हुँ।
लेकिन 20 से 24 वीक्स जो हैं ये रेप और इंसेस्ट सर्वाइवर्स को 4 हफ्ते का एक्स्ट्रा टाइम दिया गया है।
गर्भ में ही अगर बच्चे में किसी तरीके की प्रॉब्लम है, कोई अनुवांशिक प्रॉब्लम है, तो इस केस में क्या माएँ 20 हफ्ते से पहले भी अबॉर्शन करा सकती हैं या इसके लिए भी हमें लीगली जाना पड़ता है?
मेडिकली इंडिया में सिचुएशन हमेशा ये रही है कि यदि फीटस में कोई ऐसा प्रॉब्लम है और उसी कारण से मेडिकल सर्टिफिकेट की जरूरत पड़ती है, तो यदि डॉक्टर आपको ये सर्टिफिकेट दे देते हैं कि बच्चा जो है वो किसी भी प्रकार से गर्भ में फुली डेवलप नहीं हो पा रहा है और माँ को या बच्चे को लीक मतलब उनकी जान को खतरा हो सकता है तो वो सर्टिफिकेट के बेसिस पे ट्वेंटी वीक्स तक अबॉर्ट कराने में इंडिया में अब महिलाओं को उतनी समस्या का सामना नहीं करना पड़ेगा।
तो अलग अलग देशों में एबॉर्शन को लेकर अलग अलग नियम है, लेकिन इस बीच बहस इस पर भी होती है कि अजन्मे बच्चे का हक क्या है और फिर एक महिला का हक क्या है। और वक्त एक ब्रेक का है, ब्रेक के बाद दिखाएँगे इस्लामिक स्टेट में शामिल होने गई माँ बेटियाँ क्यों नहीं लौट पा रही हैं अपने वतन। BBC Duniya में अभी बहुत कुछ है बाकी, बने रहिए हमारे साथ। आप देख रहे हैं BBC Duniya, मैं हूँ Sarika सिंह। तथाकथित इस्लामिक स्टेट समूह में शामिल होने कई देशों से लोग गए। आईएस ने सिर्फ युवाओं को ही रिक्रूट नहीं किया, कई लोग अपने परिवार की महिलाएँ और बच्चों को भी साथ लेकर गए। अब इन परिवार के कई लोगों को सीरिया में कुर्दों के कैंप में हिरासत में रखा गया है। इनमें तीन ब्रितानी बच्चे भी हैं। क्या चाहते हैं ये बच्चे और उनके रिश्तेदार? बीबीसी संवाददाता पूनम तनेजा रोज कैंप पहुँची, जहाँ उन्होंने इन बच्चों और उनकी मां से बात की।
ये कोई बच्चों की रहने लायक जगह नहीं है, लेकिन यहाँ हजारों बच्चों को रहना पड़ रहा है। उत्तरी सीरिया के इस गंदे से कैंप में वो तमाम बचे हुए बच्चे रह रहे हैं जो कथित इस्लामिक स्टेट ग्रुप से बच निकले।
So I fix your slipper.
इनमें तीन ब्रितानी बहनें भी हैं
Every time you're too big for this.
जो सात, नौ और बारह साल की हैं। यहाँ वो अपनी माँ निकोल जैक के साथ रहती हैं।
You as a mother decided
एक माँ के तौर पर आपने अपने बच्चों के साथ इस्लामिक स्टेट के इलाके में आने और उनके बीच रहना चाहा। यहाँ हिंसक माहौल था, गले काटे जा रहे थे, हत्याएँ और नरसंहार हो रहा था। आपने ऐसा क्यों किया? आप किसी और को इसे कैसे बताएँगी?
I mean, I I don't think even if I
मैंने इस बारे में सोचा भी नहीं था कि मैं किसी को इस बारे में बताऊँगी तो कोई समझेगा, लेकिन मेरे नज़रिए से पहली बात यह है कि मेरा मकसद परिवार को साथ रखना था। आप समझ रही हैं ना? और दूसरी बात, यहाँ जो भी हुआ हो हमने वो सब कभी नहीं देखा, न मैंने न मेरे बच्चों ने। ईमानदारी से कहूँ तो मैंने जिंदगी में किसी की गर्दन कटते नहीं देखी।
seen a beheading in my life.
लेकिन उनके बच्चों को बहुत सदमा लगा और नुकसान पहुँचा। इनके पिता इस्लामिक स्टेट के लिए लड़ते हुए मारे गए थे। इस्लामिक स्टेट तब अल्पसंख्यकों का दमन कर रहा था और महिलाओं को गुलाम बना रहा था। और इनका 10 साल का भाई इसाक इनके सामने ही एयर स्ट्राइक में मारा गया था।
मुझे अपने परिवार की बहुत याद आती है। मुझे नानी और आंटी की याद आती है। मुझे अपनी दादियों की याद आती है। इन सब लोगों को मैं बहुत मिस करती हूँ।
ये कैंप कुर्द प्रशासन द्वारा चलाया जा रहा है। वो चाहते हैं कि देश अपने नागरिकों को वापस ले ले। अब तक सिर्फ स्वीडन, बेल्जियम और जर्मनी जैसे कुछ देशों ने ही ऐसा किया है।
The UK is reluctant to allow.
Britain Islamic State समूह के विदेशी लड़ाकों की पत्नियों को वापस लौटने की इजाजत देने में हिचक रहा है। उन्हें राष्ट्रीय सुरक्षा के लिए खतरे के तौर पर देखा जा रहा है। वो हालांकि ब्रितानी अनाथ बच्चों को वापस लेने के लिए तैयार है।
Can you ever see an option?
क्या आपने इस विकल्प पर विचार किया है कि आप बच्चों की सुरक्षा के लिए उन्हें अपने बिना ब्रिटेन वापस भेज दें?
For us as a family, we cope together.
एक परिवार के तौर पर हम साथ रहते हैं। मैं जानती हूँ कि अगर मेरे बच्चों को मुझसे अलग किया गया तो उनकी मानसिक स्थिति पर असर पड़ेगा, क्योंकि हम एक यूनिट की तरह हैं।
इसलिए उनकी बेटी यहाँ कैदी बनकर रह रही है। एक अस्थायी स्कूल की वजह से उन्हें इस कैद से कुछ देर की राहत मिलती है।
मुझे अलग-अलग चीज़ें सीखने में बहुत मज़ा आता है। मुझे अलग-अलग भाषाएं सीखना बहुत पसंद है और कई चीज़ें सीखने पर आप अच्छा महसूस करते हैं। बड़े होकर मैं स्मार्ट बनना चाहती हूँ।
लेकिन जब तक वो अपने ब्रितानी परिवार से अलग इस कैंप में रह रही हैं, तब तक इसकी उम्मीद बहुत कम है।
Hi, Granny. I'm
इन्होंने अपनी दादी के लिए ये मैसेज रिकॉर्ड किया है।
love you guys. Hope you guys are
मैं आप सबसे प्यार करती हूँ। उम्मीद है कि आप सब अच्छे होंगे। मैं, मेरी बहनें और माँ ठीक हैं। वापस आकर मैं आप सबके साथ वक्त बिताना चाहूँगी।
हजारों मील दूर लंदन में बैठी इनकी दादी शार्लिन जैक हेनरी के लिए ये देखना बहुत मुश्किल भरा है। वो चाहती हैं कि उनकी नातिन अपनी माँ यानी उनकी बेटी के साथ घर वापस आ जाएं।
Let her come and face the consequences
उसे वापस आने दो और नतीजा भुगतने दो, लेकिन बच्चों को ऐसी जगह सड़ने देना न तो ठीक है और न सही है। बहुत हुआ, वो पहले ही छह साल की सजा भुगत चुके हैं। हमें कोर्ट ले जाने और मुकदमा चलाने का भी कोई फायदा नहीं है।
of being taken to court and being tried by your peers.
ब्रितानी सरकार निकोल जैक मामले में कोई बयान नहीं देगी। उनका कहना है कि सीरिया में बचे लोग बेहद खतरनाक हैं और उनकी उम्र या लिंग के आधार पर सुरक्षा के साथ खिलवाड़ नहीं किया जा सकता। वहीं शार्लिन का कहना है कि उनकी बेटी को अदालत का सामना करना चाहिए, जबकि उनकी नातिन बेकसूर है।
अब ऐसे कई परिवारों को नहीं पता कि उनका भविष्य कैसा होगा। और वक्त एक ब्रेक का है। ब्रेक के बाद मिलिए यूपी के मिनी पंजाब के एक बुजुर्ग किसान से। इनसे मुलाकात एक ब्रेक के बाद।
आप देख रहे हैं BBC Duniya, मैं हूं Sarika सिंह। लखीमपुर खीरी में मारे गए किसानों के लिए आज अंतिम अरदास हुई। कई किसान नेताओं समेत बड़े नेता इसमें शामिल हुए। हाल ही में हुई किसानों की मौत की वजह से उत्तर प्रदेश का लखीमपुर खीरी जिला सुर्खियों में आया। लखीमपुर खीरी को मिनी पंजाब भी कहा जाता है क्योंकि वहां सिखों की तादाद बहुत ज्यादा है। साल 2011 में हुई गणना के मुताबिक वहां छह लाख तैंतालीस हजार पांच सौ सिख समुदाय के लोग हैं। बीबीसी संवाददाता सरबजीत सिंह धालीवाल वहां छियासी साल के सिख किसान से मिले, जिन्होंने अपने जिंदगी के अनुभव उनसे साझा किए।
ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਦਾਣਾ ਧਰਤੀ ਵਿੱਚ ਸੁੱਟਨੇ ਆ।
हम एक दाना धरती में बोते हैं, वो बदले में हमें सैकड़ों दाने देती है। आज हमारे पास जमीनें हैं, कोठियां हैं, पर हमने जिन मुश्किलों का सामना करके ये सब बनाया है वो हम बयान नहीं कर सकते। ये बताना बहुत मुश्किल है कि कैसे हमने झोपड़ी में बिना पंखे के तपती गर्मी को सहा, बारिश का मौसम झेला और कई दिनों तक उसमें वैसे ही रहे।
ਨਾਮ ਮੇਰਾ ਰਤਨ ਸਿੰਘ ਜੀ, ਪਿੰਡ ਦੀਪਨਗਰ।
मेरा नाम रतन सिंह है और मैं लखीमपुर खीरी जिले के दीपनगर में रहता हूँ। ये यूपी का वो जिला है जहाँ सबसे ज्यादा सिख रहते हैं, इसलिए इसे मिनी पंजाब कहा जाता है।
ਇਹ ਪੰਜਾਬੀ ਜਿੱਥੇ ਹੋਣਗੇ ਪੰਜਾਬੀ ਆਖੇ ਮਿੰਨੀ ਪੰਜਾਬ ਆਖਣਾ ਹੀ। ਅਸੀਂ ਜੀ 1968 'ਚ ਇੱਥੇ ਆਏ ਤੇ ਸਾਡੇ ਇਹ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰ ਨੇ ਇਹ ਪਿਲਾਇਆ ਅੱਖ ਲਗੇ
हम यहाँ साल 1968 में आए। हमारे रिश्तेदार ने कहा कि यहाँ आकर आप ज़मीन ले सकते हो। फिर हमने ज़मीन खरीदी। यहाँ हमें कई परेशानियाँ हुई जो अब मुझे उतनी याद नहीं। मैं 11 किलोमीटर दूर से आटा पिसवा कर अपने सिर पर रख कर लाता था
7 ਮੀਲ ਤੋਂ ਆਟਾ ਪਸਾ ਕੇ ਲਿਆਉਣਾ ਸਿਰ ਤੇ ਚੁੱਕ ਕੇ। 6-7 ਮੀਲ ਤੇ ਕੋਈ ਦਵਾ ਬਿਮਾਰ ਹੋ ਜਾ
और डॉक्टर भी इतनी ही दूर जाकर मिलता था। यहाँ मच्छर बहुत हैं। हम रात दिन अपने खेतों की रखवाली करते थे और मच्छर हमें सोने भी नहीं देते थे। फिर यहाँ कोई बैंक भी नहीं था।
ਸਭ ਵੱਢ ਤੋੜ ਕਰਕੇ ਆਪਣੀਆਂ ਝੋਪੜੀਆਂ ਬਣਾਈਆਂ, ਮਕਾਨ ਥੋੜੇ ਬਣਾ ਲਏ।
हमने यहाँ मजदूरों के साथ मिलकर रहने के लिए झोपड़ियाँ बनाई, फिर कई सालों तक उनमें रहे। हमारी दो पीढ़ियों ने बड़ी मेहनत की है, मेरे पिताजी की मेहनत और मेरी मेहनत। इसके बाद जाकर ही हम ये कोठी बना पाए हैं।
ਤਾਂ ਜਾ ਕੇ ਕੋਠੀ ਬਣੀ ਹੈ। ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਕਿਸਾਨ ਅੰਦੋਲਨ ਹੈ।
किसानों का प्रदर्शन किसी पार्टी विशेष या किसी धर्म या किसी राज्य का नहीं है। ये सभी धर्मों के किसानों का प्रदर्शन है, चाहे वो सिख हों, हिंदू हों, मुसलमान हों या ईसाई हों।
और ऑस्ट्रेलिया में कई बिछड़े परिवारों को एक दूसरे से मिलने का मौका मिला। सौ दिन के बाद, सौ दिन के लॉकडाउन के बाद कई लोग अपनों से मिले तो कईयों के आंसू निकल आए, कईयों को बच्चों से मिलने का मौका मिला, कई अपने बिछड़े साथी से कुछ इस तरह से मिले। तो परिवारों के लिए ये खुशी का मौका था क्योंकि कई दिन बाद वो अपने परिवार वालों से मिल पाए। और आप मुझे ट्वीट कर सकते हैं एट बीबीसी Sarika पर। BBC Duniya में फिलहाल इतना ही।